तो जी पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि गाड़ियों में क्यों आग लगती है और आपने बहुत सी बार देखा है रोडों पे खड़ी हुई गाड़ियाँ जल के खाक हो जाती हैं। और उस वीडियो में मैंने आपको ये भी बताया था कि ऐसी क्या क्या गलतियाँ आप करते हैं जिस वजह से ऐसा इंसिडेंस आपके साथ शायद हो सकता है और क्या करने पे वो सारी चीज़ें नहीं होंगी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, पिन कमेंट में भी मिल जाएगी और आप मेरे चैनल पर जाके उसे देख सकते हैं। पर आज की वीडियो हम वहीं से कंटिन्यू करने वाले हैं। तो जी आज के वीडियो का टॉपिक ये है कि अगर ऐसा आपके साथ गलती से हो जाता है, मान लीजिए आप रोड पे चल रहे हैं और गाड़ी में आग लगती है और आपको पता चल गया कि अब गाड़ी में आग लग गई, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए और कौन से कदम उठाने चाहिए जिससे आप खुद भी सेफ रहें, आपकी गाड़ी तो जाएगी वो एक अलग बात है, पर अपनी जान बचाने के लिए किस तरह से सेफ्टी प्रिकॉशंस रख सकते हैं उसके बारे में आज की पूरी कंप्लीट वीडियो होने वाली है। तो प्लीज़ इस वीडियो पे आखिरी तक बनी रहिएगा। हो सकता है कि आपको ये वीडियो कभी काम में ना आए, पर इन चीज़ की जानकारी आपको रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जी अगर आप नए मेरे इस चैनल पे तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब करने से बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो जी आते हैं हम अपने मुद्दे की बात पे। देखिए जब भी आप किसी रोड पे जा रहे हैं और ना करे भगवान ऐसा अगर आपके साथ में होता है कि आपको पता चल रहा है कि अब कहीं से हल्की फुल्की आग की लपटें बाहर की तरफ आ रही हैं, ऐसा जनरली आपको या तो डैशबोर्ड के आसपास देखने को मिलेगा या फिर बोनट के पास जहाँ पे विंडशील्ड आपकी एंड होती है वहाँ पे देखने को मिलेगा। तो अगर ऐसा आप देख पा रहे हैं कि हल्की फुल्की आग की लपटें बाहर निकल रही हैं, तो ऐसे में सबसे पहले आपका काम ये बनता है कि अपनी गाड़ी को सेफली साइड में ले आइए, रोड के साइड में खड़ी कर दीजिए। वहाँ पे ये होगा कि जो रनिंग ट्रैफिक है वो अपना ईजिली चलता रहेगा और अगर आपकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम है वहाँ पे खड़ी रहेगी, उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं होगा। उसके बाद में आपको सबसे पहले ये करना है, तुरंत गाड़ी का इग्निशन बंद करके गाड़ी को हैंड ब्रेक लगा के और अपनी गाड़ी में से बाहर निकल जाइए। ऐसे में आप बिल्कुल भी देरी ना लगाइए गाड़ी से बाहर निकलने की। अब इस समय पे बहुत से लोग क्या करते हैं कि हड़बड़ाहट में अपना सामान ढूंढने लगते हैं कि भाई ये मेरा सामान है, वो मेरा सामान है। अगर अपनी गाड़ी में कोई ऐसा वैल्यूएबल आइटम रखा हुआ है और ऐसी जगह रखा है कि जो बिल्कुल हैंडी तरीके से रखा है, वहाँ से वो ईजिली निकल सकता है, तो उसको निकालने की कोशिश करने में कुछ बुराई नहीं है। पर यहाँ पे अगर इस तरह आपने उसको अंदर कहीं छुपा के रखा है जिसे निकालने में ही आपको पाँच सात मिनट लगने वाली हैं, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि वो सामान कितना भी कीमती होगा शायद दोबारा आ जाएगा, पर एक बार ज़िंदगी जाती है तो वो दोबारा कभी नहीं आती। और हाँ, ऐसे में एक चीज़ और बता दूँ कि ऐसे सामान के बारे में बिल्कुल चिंता मत करिए, जैसे कि कपड़े हो गए, जैसे कि आपके छोटे मोटे और भी कोई चीज़ें हो गई, मोबाइल हो गया, ऐसा कुछ भी हो गया, वो अंदर कहीं पड़ रखा है, तो उसके बारे में चिंता बिल्कुल मत करिए। कपड़ों की या फिर ऐसे कोई हल्के फुल्के सामान की इतनी कीमत नहीं है कि जितनी आपकी और आपकी जान की कीमत है। तो ऐसे टाइम पे ऐसे सामान के पीछे ना भागते हुए तुरंत अपनी जान बचा के गाड़ी से बाहर भागिए। और भाई ऐसे में एक गलती हम और ये करते हैं कि गाड़ी को साइड में रोक तो ली, हम बाहर निकल तो गए और फिर ट्राई करते हैं कि हम अपनी गाड़ी की कैसे भी करके आग बुझा लें। अब इसमें होता क्या है, या तो हमारे पास कोई ऐसी बोतल होगी जिसमें पानी पड़ा होगा वो डालेंगे, या तो आसपास से मिट्टी उठा के डालेंगे। पानी से आग बुझाना या फिर मिट्टी से आग बुझाना ये वैसे तो पॉसिबल है, पर ये काम कब कर सकते हैं आपकी आपकी गाड़ी में इनिशियल बेस पे आपको पता चल जाए बहुत ही कम अमाउंट में आग वहाँ पे लगी हुई है, तो ऐसे टाइम पे हो सकता है कि आप अपने कैपेबल हैं उस आग से लड़ने के लिए, उसे बुझाने के लिए। और वर्स्ट सिनारियो में अगर ऐसा हो जाता है कि भाई आग बहुत ही ज़ोर से भड़क चुकी है, अब ऐसे में आपके कंट्रोल में नहीं है, तो बेकार में अपनी गाड़ी की आग बुझाने के चक्कर में गाड़ी के पास ना खड़े रहें। ऐसे में हो सकता है कि गाड़ी अंदर से इतनी ज़्यादा हीट हो गई हो, गाड़ी में बहुत सारे फ्लूइड्स होते हैं जैसे कि पेट्रोल डीजल होता है, अगर Cng गाड़ी है तो Cng का टैंक ही आपस में एक बॉम्ब की तरह है और बहुत सारे उसमें ऑयल चलते हैं। ये सारे ऑयल जब जलते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रेशर बिल्डअप करते हैं। हो सकता है कि आपकी गाड़ी के आसपास हल्का फुल्का ब्लास्ट हो या बड़ा ब्लास्ट हो, ऐसे में आप झुलस सकते हैं, आपके साथ में बहुत ही ज़्यादा जान का खतरा हो सकता है। तो यहाँ पे उस गाड़ी से दूर जाके fire brigade को फ़ोन करें और वो लोग आग बुझाएंगे तो ये ज़्यादा कारगर साबित होगा आपके लिए, ना कि आप बेकार में मिट्टी उठा के उस पर डालें या फिर ऐसी छोटी मोटी बोतलों से आग बुझाने की कोशिश करें। पर यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको ये और ऐड करता हूँ कि अगर मान लीजिए कि आग आगे की तरफ लगी है और ज़्यादातर केस में इंजन में से ही आग का लगना स्टार्ट होता है, तो ऐसे में अगर आपको पॉसिबल है, आपने रेट्रोफिटमेंट करवाई है Cng की, तो जल्दी से पीछे की डिक्की खोल के अगर आप कर सकते हैं तो उसका knob band कर दीजिए, क्योंकि अगर वो वाल्व फट जाएगा तो वहाँ पे हो सकता है कि Cng का रिसाव होने लगे। अब Cng का रिसाव होगा तो वो आग और ज़्यादा आसानी से भड़केगी और ज़्यादा बड़ा रूप धारण कर सकती है। और वैसे तो गाड़ी के आसपास ऐसे में खड़ा नहीं होना चाहिए, लेकिन खास कर मैं बता दूं गाड़ी के टायर के आसपास बिल्कुल खड़ा नहीं होना चाहिए, क्योंकि टायर में एयर भरी होती है, बहुत ही प्रेशर से भरी होती है, तकरीबन 30 से 35 पीएसआई का प्रेशर उसमें होता है। और जब आग उस पर लगती है और धीरे-धीरे उसको पूरी तरह से गलाने लगती है टायर को, तो उसमें से इतनी प्रेशर से गैस निकलती है कि वो सीधा आपके मुंह पे, आपके शरीर पे आग को फेंक सकता है। शायद आपने देखा भी होगा कि कोई गाड़ी जब जलती है और लास्ट में जब उसके टायर फटते हैं तो बहुत ही बम कैसी आवाज़ आती है, बहुत ही भयानक आवाज़ आती है। भाई यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बताऊँ, गाड़ियाँ जितनी मॉडर्न हुई हैं उतनी ही उसमें सहूलियत भी हुई है और साथ में उसमें परेशानियाँ भी बढ़ती हैं। अब जैसे कि आपको पता है कि सेंट्रल लॉकिंग एक सिस्टम होता है कि जो गाड़ी के चारों दरवाज़ों को एक साथ में लॉक कर देता है, और ये सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम जो भी होता है वो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉनिकली काम करता है आपकी गाड़ी में। अब बहुत सी बार ये हो जाता है कि अगर fire accident ऐसी गाड़ियों में होता है तो एक्सीडेंटली अगर कोई ऐसी तार है जो जल गई कि जहाँ से इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम ब्रेक हो गया और आपकी गाड़ी में जो भी सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम काम करना बंद कर देता है, तो ऐसे टाइम पे चारों दरवाजे आपके लॉक हो जाएंगे। तो यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये पड़ती है कि अगर वो दरवाजे नहीं खुल पा रहे हैं और अगर इलेक्ट्रॉनिक फेलियर की वजह से आपकी पावर विंडो है वो भी डाउन नहीं हो पा रही है, तो आप कैसे निकलेंगे। देखिए वैसे तो बहुत ही आसानी से सेंट्रल लॉकिंग ख़राब हो जाती है तो आप दरवाजे को ईजिली खोल सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। पर मान लीजिए कैसे भी करके आपका दरवाज़ा खुलने में सक्षम नहीं है, तो आपको मैं रिकमेंड ये करूँगा गाड़ी में आपको हमेशा से एक हथौड़ा या हथौड़ी छोटी सी ऐसा रखना चाहिए। वैसे तो आजकल ऐसे टूल्स भी आते हैं जिसे विंडशील्ड ब्रेकर कहते हैं, जिसे ईजिली आप किसी भी कांच को तोड़ सकते हैं, खास करके गाड़ी के कांच को तोड़ सकते हैं।
और उसके साथ में उसमें ऐसा टूल भी आता है कि अगर आपने इस तरह से सीट बेल्ट यहाँ पे लगा रखी है और सीट बेल्ट फंस रखी है और वो ईजिली नहीं निकल पा रही है तो उसे भी आप काट सकते हैं। सीट बेल्ट काटने का और हथौड़ा ये दोनों एक ही टूल में आते हैं। अगर आपको प्रेफर हो सकता है तो ऐसी चीज़ आप अपनी गाड़ी में रख सकते हैं। जैसे अगर आपकी गाड़ी में हथौड़े की सेटअप नहीं हो पा रहा है तो जल्दी से आप ये कर सकते हैं कि आपकी गाड़ी में जो भी सीट्स हैं उसमें लगा हुआ ऐसा हेडरेस्ट आप निकाल सकते हैं और इसकी जो आप यहाँ पे पिन देख रहे हैं, इस पिन से आप किसी भी ग्लास को ईजिली तोड़ सकते हैं और इसका एक सेफ्टी पर्पज़ से यूज़ होता है जिससे आप अपने विंडशील्ड को या फिर अपनी गाड़ी की विंडो को इजीली तोड़ सकते हैं और ऐसे में बाहर की तरफ एस्केप कर सकते हैं। तो कुछ भी हो जाए, आग लगने के टाइम पे गाड़ी के आसपास या गाड़ी के अंदर रहना बहुत ही ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। तो जितना हो सके उतना उससे दूर रहें, खुद आग बुझाने की कोशिश ना करें, fire brigade को कॉल करिए। और अगर आपके आसपास बैठे हुए किसी बंदे की हल्की सी भी इंजरी हुई है आग से तो तुरंत उसको एंबुलेंस को फ़ोन करके उसे फर्स्ट एड दिलवाइए। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो उसे हॉस्पिटल भी रेफ़र किया जा सकता है। तो ये एक छोटे से बेसिक पॉइंट्स हैं कि अगर भगवान ना करे आपकी गाड़ी में ऐसी कभी प्रॉब्लम पड़े, पर अगर ऐसी प्रॉब्लम हमारे साथ होती है तो हमें उस समय पैनिक ना होते हुए याद रहना चाहिए कि अब हमें इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। तो कैसी लगी ये जानकारी वाली वीडियो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना, और प्लीज़ अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी में से एक परसेंट भी अगर आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और मिलते हैं अगली किसी ऐसी ही वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।